दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके, और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं, और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत अमेजिंग होने वाली है। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, तो आपको ज़रा से भी स्किप नहीं करना है इस वीडियो को। अगर आप ज़रा सा भी स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ व्हाट्सएप के कुछ ऐसे फीचर्स, कुछ ऐसी सेटिंग्स जिनको आप यूज़ नहीं करते हैं डेली बेसिस पे, लेकिन यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। और माइट भी वो सेटिंग्स आपको पता ना भी हो, कुछ लोगों को पता होगी लेकिन कुछ लोगों को पता नहीं होगी। तो कुछ सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहली सेटिंग जिसे हम बोलेंगे मार्क रीड या फिर मार्क एज अनरीड। ओके दोस्तों, ये क्या सेटिंग है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या करना होगा, अपना व्हाट्सएप खोल लेना है। चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं अपना व्हाट्सएप खोल लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे कुछ मैसेजेस मेरे को आते हैं तो मैं उनको मार्क एज रीड कर सकता हूँ बिना उनको पढ़े। और जैसे कि आपके पास बहुत सारे मैसेज आते हैं और आप किसी को रॉयल इग्नोर करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, उन मैसेजेस को मार्क एज रीड कर सकते हैं। ओके दोस्तों कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। अभी मेरे पास दोस्तों ऐसा कोई मैसेज नहीं है। चलिए मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे जैसे ही सेलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है। ओके दोस्तों यहाँ पे मैसेज आया है मार्क एज अनरीड, तो मैं इसको मार्क एज अनरीड कर सकता हूँ क्योंकि इसके मैसेज मैं ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ। अगर मेरे पास इस बंदे का मैसेज आया होता तो मैं इसे सेलेक्ट करके मार्क एज रीड कर देता। ओके दोस्तों अभी मैं इसे मार्क एज अनरीड कर दूंगा तो ये इस तरीके से ग्रीन डॉट हो जाएगा। इसको आप किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों अब मार्क एज रीड करना है तो आप मार्क एज रीड भी कर सकते हैं इसे सेलेक्ट करके। ओके दोस्तों तो इस तरीके से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बहुत ऑप्शन है, बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों मार्क एज रीड कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मैसेज जो आपको आते हैं उनको आप रॉयल इग्नोर कर सकते हैं। ओके दोस्तों चलिए दोस्तों अब इस सेटिंग से हटके कुछ और सेटिंग बताते हैं। दोस्तों एक सेटिंग ऐसी है जिसमें आप क्या कर सकते हैं, किसी का भी मैसेज पढ़ लेंगे और उस बंदे को पता नहीं चलेगा। ये सेटिंग दोस्तों आपको क्या करना होगा, ये सेटिंग व्हाट्सएप की नहीं है, ये सेटिंग आपके फ़ोन की है। क्या सेटिंग है, दोस्तों, अगर आपके पास किसी का भी मैसेज आता है तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपना एरोप्लेन मोड ऑन कर सकते हैं और जैसे ही एरोप्लेन मोड ऑन करेंगे उसके बाद आप व्हाट्सएप खोल के उस बंदे का मैसेज पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा, आप ऑनलाइन आ भी जाएंगे, मैसेज भी पढ़ लेंगे, लेकिन सामने वाले को पता नहीं चलेगा। तो ये बहुत अच्छी सेटिंग है जिसके बारे में बहुत कम लोग इसे यूज़ करते हैं। कुछ लोग ऑप्शन बताते हैं डिफरेंट ऐप यूज़ करने का, जिसके बारे में मैं भी बता चुका हूँ। तो आप चाहें तो उन ऐप को यूज़ कर सकते हैं जिससे आप दूसरों के मैसेज पढ़ सकते हैं, उनको पता नहीं चलेगा। लेकिन इन केस अगर आप कोई ऐप कोई ऐप यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप ये काम कर सकते हैं, एरोप्लेन मोड ऑन कीजिएगा, मैसेज पढ़िएगा और उसे साइड स्क्रीन से हटाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, सेफ साइड के लिए। ओके दोस्तों, उसे हटा देंगे और उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद मैसेज आप पढ़ सकते हैं और सामने वाले को पता नहीं चलेगा। ओके दोस्तों, ये हुई हमारी दूसरी सेटिंग। अब दोस्तों कुछ एक ऐसी सेटिंग के बारे में बात करते हैं जिसके बारे में शायद आपको पता हो भी और या फिर ना भी हो। दोस्तों अब क्या होता है, अगर आप इन केस कोई चैटिंग को अपनी हाइड करना चाहते हैं लेकिन उसे डिलीट नहीं करना चाहते, तो एक ऑप्शन होता है आर्काइव का, जिसके बारे में आपने सुना होगा, लेकिन व्हाट्सएप पे वो बहुत कम लोग उसे यूज़ करते हैं। दोस्तों एक सर्वे में बताया गया है आर्काइव का ऑप्शन व्हाट्सएप पे यूज़ तो किया जाता है लेकिन उतना यूज़ नहीं किया जाता है जितना जीमेल वगैरह पे यूज़ किया जाता है। तो अब मैं बताता हूँ दोस्तों वो कैसे यूज़ करते हैं। वैसे कि आपको पता होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है ये पता ना हो। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे कि मुझे ये आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और चाहते हैं फैमिली से उसकी कॉन्वर्सेशन छुपाना किसी भी प्राइवेसी के उससे, तो आप इसे आर्काइव कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब ये हो गई आर्काइव। अब दोस्तों ये चैट आपको यहाँ पे कहीं नहीं मिलेगी, आप कितना भी सर्च कीजिए कहीं नहीं मिलेगी। देखा दोस्तों, अब दोस्तों इसको वापस कैसे ला सकते हैं, उस चीज़ को सिर्फ सर्च करके आप इसे वापस ला सकते हैं। जैसे कि मैंने हाइड की थी ये बंदे की। ओके दोस्तों, अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसे अनआर्काइव कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन है अनआर्काइव चैट का। तो इस तरीके से ये हमारी एक डिफरेंट सेटिंग है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों कुछ और सेटिंग के बारे में बात करते हैं। सेटिंग नंबर चार। सेटिंग नंबर चार ये है दोस्तों, जैसे कि अगर आपको किसी को पिन करना है, पिन का मतलब है आप उसे मैसेज करना चाहते हैं और उसकी चैट को ऊपर लाना चाहते हैं, यानी कि ये देखिए चौथे नंबर की चैट मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं व्हाट्सएप पे वापस आऊँ तो इसकी चैट मुझे सबसे ऊपर दिखाई दे। ऊपर दिखाई दे यानी कि मैं इसे पिन कर दूँ और मुझे याद रहे कि मुझे इसे रिप्लाई देना है। तो मैं क्या करूँगा, इस चैट को यहाँ से जाके यहाँ पे जाके, सॉरी दोस्तों यहाँ पे पिन का ऑप्शन है, इसे इस तरीके से पिन करूँगा और ये ऊपर आ जाएगी। ओके दोस्तों, अब यहाँ से चले जाएंगे, यहाँ से वापस आएंगे हम, तो ये मुझे हमेशा ऊपर ही शो दिखाई देगी क्योंकि मैंने इसे पिन कर रखा है। अब इसे अनपिन करना चाहते हैं तो अनपिन भी आप कर सकते हैं।
ये सेटिंग भी बहुत कम यूज़ की जाती है, जबकि बहुत फ़ायदेमंद सेटिंग है ये। ओके दोस्तों, तो बहुत अच्छी अच्छी सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाती हैं यहाँ पे दोस्तों, जो आप देख सकते हैं ईजिली। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा दोस्तों इन सेटिंग्स को, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती हैं अगर आप इनकेस यूज़ करना चाहते हैं तो। ओके दोस्तों, दोस्तों अब हमारी आती है सेटिंग नंबर पाँच, जिसके बारे में आपने ना सुना हो ऐसा हो नहीं सकता। दोस्तों इस सेटिंग को आप अंदर जाके, ग्रुप में अंदर जाके म्यूट नोटिफिकेशन का आपने सेटिंग का नाम सुना होगा, जो आप किसी भी ग्रुप में जाके, किसी भी ग्रुप में जाके आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से ग्रुप में जाइएगा और ग्रुप में जाने के बाद म्यूट नोटिफिकेशन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये सेटिंग बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं। आप चाहें तो इंडिविजुअल भी अगर किसी की करना चाहते हैं तो अंदर जाके उसे इस तरीके से म्यूट नोटिफिकेशन यहाँ पे जाके आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, म्यूट नोटिफिकेशन। लेकिन दोस्तों ये चीज़ आप बाहर से भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। आपको यहाँ पे ये सेलेक्ट करना है और यहाँ पे इस तरीके से आप म्यूट नोटिफिकेशन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आठ घंटे के लिए, एक वीक के लिए या एक साल के लिए, ये आप पे डिपेंड है। तो ये कुछ ऐसी सेटिंग्स हैं दोस्तों जिनको बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, लेकिन यूज़ करना चाहिए, जो कि बहुत अच्छी सेटिंग्स हैं। तो यूज़ कीजिएगा, अच्छी लगी होगी ये डेफिनेटली ऐप, आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग ऐप्स के साथ, ऐसी ही अमेजिंग जैसी मैं ऐप्स बनाता हूँ, बताता हूँ ऐप्स के बारे में और सेटिंग्स वगैरह वीडियोस के बारे में। तो बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।